नमस्कार दोस्तों इस विडियो में हम डिसकस करेंगे कि डोलिमा D3 कैपसूल का उप्योग किन कंडीशनस में किया जाता है डोलिमा D3 कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और डोलिमा D3 कैपसूल कीफसूल की वज़ से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि डोलिमा D3 कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। डोलिमा D3 एक ब्रैंड नेम है। डोलिमा D3 कैपसूल के अंदर सौर्ट कमपोजिशन कॉलेकैलसिफेरॉल 60,000 इंजनाशनल यूनित होता है। विटामिन D3 को पॉलिकैलसिफेरॉल के नाम से भी जाना जाता है। डोलिमा D3 कैपसूल का उप्योग शरीर में विटामिन D की कमी को दूर करने के लिए किया जाता है। विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है। शरीर में विटामिन D की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है, क्योंकि विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है, और शरीर में विटामिन D की कमी होने पर शरीर भोजन से कैल्शियम का अवशोशन अच्छी तरह से नहीं कर पाता है, जिसकी वज शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्डियों और दातों में स्टोर होता है और बचा हुआ 1% हमारे बलड में होता है जब हमारे बलड में कैल्शियम की कमी हो जाती है तब हमारा शरीर हड्डियों और दातों से कैल्शियम लेने लग जाता है जिसकी वजह से धीरे धीरे कमजोर होने लग जाते हैं हड्डिया कमजोर होने की वज़ा से हड्डियों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्रैक्चर हो सकता है कैल्शियम और विटामिन डी की कमी की वज़ा से दांतों की जड़े कमजोर हो जाती है और दांत भंगुर होकर तूटने लगते ह और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दांतों को निकलने में देरी हो सकती है या लंबा समय लग सकता है। बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है। और शरीर में कैल्शियम और विटामिन D की कमी होने पर शरीर की हड्डियों और जोडों में दर्थ रहने की समस्या भी हो सकती है। इसके अलावा ओस्चिमालेसिया होने पर, ओस्चियो पोरोसिस होने पर या बच्चों में रिकेट्स होने पर भी Dr. Dolima D3 कैपसूल को लेने की सलाह दे सकता है। रिकेट्स होने पर बच्चों की हड्डिया कमजोर होकर तेडी मेडी हो जाती है और ओस्चियो मालिसिया होने पर हड्डिया कमजोर हो जाती है और शरीर के जोड़ों हड्डियों व मासपेशियों में दर्थ रहने की समस्या हो जाती है किडनी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में कैलशियम और विटामिन D की कमी को होने से रोकने के लिए भी डॉक्तर डोलिमा D3 कैपसूल को लेने की सलाह दे सकते हैं। मा का दूद पीने वाले छोटे बच्चों में विटामिन D की कमी हो सकती है। क्योंकि मा के दूद में विटामिन D की मातरा बहुत कम होती है। इसलिए मा का दूद पीने वाले बच्चों में विटामिन D की कमी को पूरा करने के लिए डॉक्तर विटामिन D और कैलशियम की ज्रॉक्स दे सकता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले. साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो सही डोज में डोलिमार D3 कैपसूल को लेने पर ज्यादा तर व्यक्तियों में डोलिमार D3 कैपसूल की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं. लेकिन यदि किसी व्यक्ति को डोलिमा D3 कैपसूल को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षन होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए. ज्यादा दोज में डोलिमा D3 कैपसूल को लेने की वज़े से शरीर में विटामिन D और कैल्शियम का स्तर अधिक हो सकता है, शरीर में विटामिन D और कैल्शियम का स्तर ज्यादा होना भी नुकसान दायक होता है, अब हम डिसकस करेंगे कि डोलिमा D3 कैपसूल को कैसे लेना दोलिमा D3 कैपसूल को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है लेकिन दोलिमा D3 कैपसूल को खाना खाने के बाद लेना ज्यादा अच्छा होता है दोलिमा D3 कैपसूल को शाम के समय दूद के साथ लेना ज्यादा अच्छा होत आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर डोलिमा D3 कैपसूल को सब्ता में केवल एक बार ही लेने की सला देते हैं और 8 सब्ता तक लगातार लेने की सला दे सकते हैं। और 8 सब्ता बाद डॉक्तर डोलिमा D3 कैपसूल को महीने में केवल एक बार ही लेने की सला देते हैं और 6 महीने तक लगातार लेने की सला दे सकते हैं। डोलिमा D3 कैपसूल की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको डोलिमा D3 कैपसूल को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की डोलिमा D3 कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। डोलिमा D3 कैपसूल को लेने के बाद यदि आप लैबोरेटरी में कोलेस्टरॉल की जाच करवाते हैं, तो कोलेस्टरॉल टेस्ट के परिणाम प्रभावित हो सकते हैं। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए ज्यादा हाई डोज में विटामिन D को लेना रेकमेंडेड नहीं है। इसलिए जरुरत पढ़ने पर doctor pregnant महिलाओं और स्थनपान करा रही महिलाओं को कम डोज में vitamin D के supplements लेने की सला दे सकता है इसलिए pregnant महिलाओं और स्थनपान करा रही महिलाओं के लिए dolema D3 capsule को लेना recommended नहीं है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका डोलिमा D3 कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं